परकरती का चकर चलता रहता है अगर कोई छोटा सा छोटा जीवाप लीजिए चीटी को लीजिए चीटी से लेकर के बड़े से बड़ा बर्मांड के जो जीव हैं बड़े से बड़े विश्णुजी तक लीजिए शीव तक लीजिए उनके अधीन पूरे के पूरे बर्मांड हैं लेकिन हैं तो वो भी जीव भाव में ही हैं जीवन मुक्त कहां हुए फिर जनमारे घाये वो लोग इसी परकार से उठते हैं जैसे छोटे से बड़े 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 ये परकरती का नियम है जीव चड़ाई करता चला जाता है उठता चला जाता है आगे बढ़ता जलाजता है, ब्रमाविष्ण हो महेश की यौनिया भी धारन कर लेता है, उतनी ऊची भी चढाई हो जाती है, लेकिन जीव, जीवनमुक्त नहीं हूता। जियुन मुक्त होना इतना आसान काम नहीं है बस बोलना आसान है कि मुझे ब्रह्म का ग्यान हो गया जवाब ब्रह्म के विशे में पूछोगे ब्रह्म का तो पता भी नहीं होगा ब्रह्म क्या है और प्रह्म पर ब्रह्म का जब जिकर होगा तब तो सारा सिस्टम ही बदल जा जवाब नहीं होगा भागने लगेंगे स्वालों से जो स्वाल करोगे उसका जवाब नहीं आएगा जवाब आएगा तो क्रोध होगा तो आपको मौन करा दिया जाएगा इतना ही होगा लेकिन जो सार सब्द है सार तत्तव है परमातम तत्तव है उसका ज्ञान होना इस अनसार में एसमभव तो नहीं है लेकिन एसमभव से कम भी नहीं है जब तक सब कुछ मिट ने जाए आसा ने मिट जाए तर्शना ने मिट जाए यहां तक की सबद भी सुरत में समा जाता है सबद, सुरत और जीव, इन तीनों का खेल होता है, यह आपस में खेलते रहते हैं, चलते रहते हैं, कभी कोई उपर चला जाता है, कभी कोई उपर चला जाता है, लेकिन जब तक इनका ताल मेल नहीं होता, जब तक सुरत उठती नहीं, जब तक सबद का सहारा मिलता नहीं, ज कुछ लोग हैं, कान के अंदर फूक मार देते हैं, कि ये नाम है, कुछ लोग ये बोलते हैं, कि वो तो ऐशब्द है, गला खोल के आप बोल दियाई का, कुछ भी बोल देते हैं, उन्हें नाम का एशास नहीं, नाम क्या तत्तव है, सार तत्तव क्या है, कुछ लोग ये बोल यही नहीं पता ध्यान कैसे किया जाता है, कैसे करना है, कैसे सिम्रन होगा, कैसे आगे बढ़ा जाएगा, कैसे ध्यान लगेगा, मालूम ही नहीं होता, बस भटक जाते हैं, भरम में, भूल में, अज्यान में, अज्यानता वस, इंदरियों में, और इंदरियों का ही ध्यान कर करता है कोई दो चक्र का ध्यान करता है कुछ गुरु ऐसे भी देखे मैंने मिले मुझे कि महराज जी जो आप ये बताइए सारसब्द क्या होता है मैंने कहा पहले आप बताइए आपने तो लाकों शिश्यों को बना लिया लाकों लोग जोड लिया अपने साथ लेकिन आप ब करदे की ये दड़कन होती है ना दक दक सुनाई देती है इसको सारसब्द बोलते हैं मैंने कहा बेवकुक मत बना ये लोगों को आपको तो सारसब्द का एसास ही नहीं है ये सारसब्द नहीं है एक ग्यान सब्द नहीं है ये वहां लेके जाने वाला सब्द नहीं है ये व यह तो गुरूओं की हालत है शिश्यों की क्या हालत होगी बस यह है एक के पीछे एक दोड रहा है रिति रिवाद चल रहे हैं सब कुछ भागम भाग मची हुई है इधर से उदर डोल रहे हैं भीड बटाने के लिए बगदड मची हुई है ने सब्द का पता ने ज्ञान का पता ने बर्म का पता ने धर्म का पता ना मरम का पता ना वेद का पता ने ज्ञान का पता सुम्रण ही नहीं लेकिन जब आप लोग ध्यान करोगे सुम्रण करोगे उसका नाम रटने की कोशिश करोगे उसके नाम के उपर चलने का परियास होगा उसकी तरह बढ़ने की लगेगा मन रुकने लगेगा हर्दय के अंदर उसकी तरस्वीर पर कट होने लगेगी और जो सुरत है वो उठने लगेगी सब कुछ यह कठा हो करके ऊपर चड़ाई होने लगेगी तभी आप आगे बढ़ने की सोच सकोगे तभी आप आगे बढ़ पाओगे नहीं तो आप आगे नहीं बढ़ पाओगे बस भागते रहोगे दोड़ते रहोगे जिस परकार से एक उपर सा बान दिया जाए सो दो सो फुट का और उसके उपर कहा जाए कि आप चड़ो कितना समय लेगए आप चड़ोगे फिर गिरोगे फिर चड़ोगे फिर गिरोगे कुछ लोग ऐसे जिनसे नहीं चड़ा जाएगा कुछ लोग ऐसे हैं देखते ही मना कर देंगे मैं नहीं चट पाऊंगा कुछ लोग ऐसे हैं जो परियास करेंगे दो चार बार चटेंगे फिर रुक जाएंगे कुछ लोग ऐसे हैं जो बीच में रुकेंगे कुछ लोग ऐसे हैं दो फुट उपर गए तीन फुट नीचे आ गए कुछ लोग ऐसे हैं जो बीच में रुक जाएंगे वही हालात सब भगतों की हो गई है मंजिल दूर है, रास्ता दूर है, मेहनत जादा है समय कम है, उमर कम है, भाव कमजोर है, विवे कमजोर है ध्यान नहीं जम पाता, एकागर नहीं हो पाते चडाई नहीं कर पाते, लक्षय का पता नहीं चलता एकागरता नहीं हो पाती, मन बटक जाता है इंद्रियां कमजोर पढ़ने लगती है आत्मा साथ नहीं दे पाती और धीरे धीरे जो उमर का पढ़ाओ जब आगे बढ़ने लगता है ये लगने लगता है कि नहीं मैं नहीं कर पाऊँगा मैं तो पीछे रह जाऊंगा मेरे से नहीं हो पाएगा मैं इतना जल्दी कैसे कर पाऊँगा समय नजदीक है उमर नजदीक है अब नहीं हो पाएगा इतना दूर लक्षे है जब आप एक हजार फुट के रस्षे के उपर चड़ना मुश्किल होता है और वो तो पकड़ करके चड़ना है तो लाखों क्रोडों कोश योजन और वो भी बिना रस्षे के के उल्मातर ध्यान की डोरी से चड़ाई की डोरी से नाम की डोरी से और उस नाम से जो आप लोगों के पास नहीं है कैसे नाम मिलेगा कैसे पता चलेगा कैसे चड़ोगे किस परकार से वहां पहु कैसे रास्ता होगा ये शोट करके लोग हूसला तोड देते हैं रुख जाते हैं कि वस इतना ही काफी हागे नहीं लेकिन वहाँ से तो शुरुआत होगी जब हम शुरू ही नहीं करेंगे चलना पहुचेंगे कैसे नहीं पहुचपाएंगे अगर हमने मन ही नहीं बनाया संकलब ही नहीं बनाया चड़ाई करने का तब तक कैसे चड़ा जाएगा और बिना संकलब के वहाँ पहुंचना नामुंकिन है क्योंकि विशे तो सोचना पड़ेगा हमें क्या करना है कहां जाना है